गालिब का लिखा हुआ कलाम है और उसे गाया है चित्रा जी ने और मेरा एक बहुत हम्बल एटेंप्ट है तेरे वादे पर जी हम तो ये जान जूठ जाना के खुशी से मर न जाते के खुशी से मर न जाते अगर एत वार होता के खुशी से मर न जाते अगर एत वार होता ये न थी हमारी किस्मत के विसाल यार होता अगर और जीते रहते अगर और जीते रहते ये इंतिजार होता ये न थी हमारी किस्मत इसी कड़ी में आपको एक और गजल सुनाती हूँ जो मेरे दिल के बहुत करीब है और मैं इसे बचपन से ही सुनती और गाती आ रही हूँ तो आप सब के लिए ये बहुत ही खुशूरत गजल जगजीत सिंध साहब को जितना भी याद करें और जितना भी उनके बारे में कहें वो कम है वो जल्दी तो बहुत चले गए वाकई और बहुत दुख है इस बात का लेकिन मुझे लगता है वो हम सब की दिलों में आज भी जिन्दा है और हमेशा जिन्दा रहेंगे क्योंकि उन्होंने जो संगीत किया है वो अमर है वो कभी धूमिल हो ही नहीं सकता है उनकी एक वजल है जो मुझे बेहद पसंद है और मैं अक्सर वो गाती हूँ क्योंकि जो लिरिक्स हैं हस्ती के लिरिक्स हैं इतने खुबसूरत लगते हैं मुझे कई बार अच्रज होता है कि लोग इतना खुबसूरत कैसे सोच सकते ही जो कि इतना relevant हो किसी की भी जिंदगी में तो वो वजल मैं आपको जरूर सुनाना चाहती हूं दोलाई ने जिस्म की बात नहीं थी उनके दिल तक जाना था लंबी दूरी तै करने में वक्त तो लगता है लंबी दूरी तै करने में वक्त तो लगता है नए परिंदों कोडने में वक्त तो लगता है प्यार का पहला खत लखने में वक्त तो लगता है प्यार का पहला खत लखने में वक्त तो लगता है प्यार करने में वक्त तो लगता है यार साथिए नर लगता है यार घज़ी तो लगता है